पाकिस्तान को बड़ा जहका रूस ने पाकिस्तान को खाली हांथ लोटाया प्रूड आयल पर भारत की तरह 40% डिसकाउंट नमागा था पुतिन सरकार ने साफ सब्दों में मना कर दिया नमस्कार मैं कुलदीप साहू और आप देख रहे हैं दाखवरदान नेुज़ रूस ने पाकिस्तान को दो टूप में कह दिया कि वो भारत की तरह उसे भी सस्ता कूट आल नहीं देगा दो महिने में दूसरी बार पाकिस्तान सरकार का एव दिली गेशन मासको गया था वहां इसने ब्लाग में पुतिन सरकार से अपील की थी कि वो पाकिस्तान को भी 40% डिसकाउंट पर तेल सप्लाई करें रूस ने इसे साफ इंकार कर दिया रूस ने यह भी कहा कि उसके पास फिलाल जो ओडर है वैसे उन्हीं को पूरा करेगा भरवरी में पाकिस्तान के प्रधान मत्री किमरान खान मासको गय थे और उन्होंने तब भी राष्ट पति पुतिन से पाकिस्तान को सस्ता तेल देने सपार के दिमांड के थी और तब भी पुतिर ने इसे खारिस कर दिया था पाकिस्तान के अछबारदा न्यूज ने गुरुबार को एक रिपोर्ट में बताया कि रूस ने पाकिस्तान की सश्ते तेल की अपने त्यान नहीं थी रूस ने साफ कर दिया कि उसके सप्लाइ स्लोट बूख है और वो भारत जैसे अपने बड़ी खरीदार को नाराज नहीं कर सकता है भारत अपनी जरूरत का 80% तेल आयात करते हैं भारत ने अप्रैल में रूसी तेल आयात को बढ़ा कर लगभग 2,77,000 बैरल प्रतिदिन कर दिया है जो मार्च में 6,000 बैरल प्रतिदिन था बीते साल आठ ऐसी भी देश थे जिनसे भारत ने रूस की तुल्णा में अधिक तेल खरीदा था अप्रैल तक का यह आकड़ा कहीं ज्यादा हो गया खपत के मामले में अमेरिका और चीन के बाद भारत दुनिया का सबसे बड़ा देश है वहीं बात करें रूस की तो अमेर के देशों को सप्लाई होता है आप बात करते हैं टॉप 10 तेल उत्पादत देश कोर कौन से हैं जिसमें अमेरिका नंबर एक पर है जो 16.5 मिलियन बैरल प्रतिजिव का उत्पादन करता है दूसरी नंबर पर साउदी एरफ 11 मिलियन प्रतिवारल तीसरी नंबर पर रूस 10. 5.7 मिलियन बैरल कनाडा 5.1 मिलियन बैरल इराग 4.1 मिलियन बैरल चेन 3.9 मिलियन बैरल यूए 3.7 मिलियन बैरल इरान 3.1 मिलियन बैरल ब्रांजील 3 मिलियन बैरल और अंतिमे कुवैद जो की 2.7 मिलियन बैरल का उत्पादन प्रतिदिन करता है रूस अप्रैल में भारत का चौथा सबसे बड़ा कुरूड आयल सप्लायर बन गया है। रूस से अधी कुरूड आयल भारत, इराग, साउधी अरग और यूएई से खरीद रहा है। भारत के कुरूड आयल में आफ्रिकी तेल की हिस्सेदारी मार्च में 14.5 से घटकर अप्रैल में 6% रह गई है। जबकि अमेरिका की हिस्सेदारी करीब आदी होकर मात्र 3% तक सिमट गई है। मार्च 2022 तक भारत जहां रूस कजाकिस्तान और अजर्बैजान से मात 3% तेल खरीद रहा था, सिर्फ एक महीने बाद या हिस्सा बढ़कर 11% तक पहुँच गया। भारत ने रूस से मार्च 2022 में 3 लाख बैरल प्रति दिन और अप्रैल में 7 लाख बैरल प्रति दिन प्रोट आयल खरीदा है। 2021 में ये अवसत महज 33,000 बैरल प्रति दिन का था। रूसी हमले से पहले भारत अपने इंपोर्ट का कुल 1% पेल रूख से खरीदता था, जो की अब बढ़कर 17% हो गई है। इसी प्रकार की रोचक वीडियो देखरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें दाखवरदार में उसके साथ धन्यावार।